नमस्ते, मैं Dr. Somveer Arya आप सभी योग विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं योग दर्शन की इस व्याख्यान माला के कार्यक्रम में। आज मुख्य रूप से चर्चा करेंगे विभूति पाद के इकतालीसवें सूत्र की, जिसमें मुख्य रूप से श्रोत और आकाश के संबंध में संयम करने के प्रतिफल को बताया गया है। तो चलिए जानते हैं इस सूत्र को और उसकी व्याख्या को। श्रोत आकाशयो संबंध संयमात दिव्य श्रोत्रम, अर्थात श्रोत यानी कि कान हमारे, श्रोत यानी कि श्रोत जो कान हमारे सुनते हैं उसको हम कहते हैं श्रोत, यानी कि शब्द। श्रोत आकाशयो यानी कि शब्द और आकाश, इन दोनों के संबंध में यदि हम संयम करते हैं तो हमें दिव्य शब्दों की प्राप्ति होती है, या दिव्य शब्द हमें सुनाई देते हैं, ऐसा इस सूत्र में कहा है। तो पहले श्रोत को जानते हैं, फिर उसके आकाश को, फिर उनके दोनों के संबंध को, फिर संयम को, और फिर दिव्य शब्द श्रोत्रम की बात हम करते हैं। श्रोत यानी कि शब्द, यानी कि जो हमें सुनाई देते हैं। मैं आप जो बोल रहा हूं, आप जो सुन रहे हैं, ये श्रोत है, यानी कि शब्द हैं जिनको आप सुन रहे हैं। श्रोत आकाश है, आकाश यानी कि जो पांच भूत हैं, पंच महाभूत हैं, उनमें जो अंतिम जो महाभूत है वो आकाश है। आकाश का क्या काम होता है? साउंड को सर्कुलेट करना, साउंड को क्रिएट करना। मैं जो बोल रहा हूं, आप जो सुन रहे हैं, उसको सुनने में आकाश तत्व का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। यदि आकाश तत्व को आप निकाल दें तो कोई भी साउंड इस पृथ्वी पे नहीं होगा, यानी कि आवाज यानी कि ध्वनि जो है, जो साउंड होते हैं, उसको सर्कुलेट जो करता है वो आकाश करता है। यदि आकाश ना हो तो ये पूरी दुनिया जो होती है साउंडलेस हो जाएगी, किसी प्रकार की ध्वनि किसी को भी नहीं सुनाई देगी। जो ध्वनि सुनना किसका काम है? कानों का। जो कर्ण इंद्रिय है, कर्ण, कान नामक जो ज्ञानेंद्रिय है, उसके द्वारा हम सभी शब्दों को, ध्वनियों को, नाद को सुनने का काम करते हैं। उसको क्रिएट कौन करता है, उसका क्रिएटर कौन है? आकाश नामक पंच महाभूत। तो यहाँ पे क्या कहा है, श्रोत यानी कि शब्दों, शब्द और आकाश, इन दोनों के संबंध में यदि संयम कर दिया जाए, यानी कि धारणा ध्यान समाधि की एक रूपता यहाँ पे कर दी जाए, तो आपको दिव्य श्रोतम यानी कि दिव्य शब्दों, दिव्य शब्द आपको सुनाई देते हैं। अब दिव्य शब्द क्या है, ये बड़ा विषय आता है कि दिव्य शब्द क्या है। क्या कोई अलग प्रकार के शब्द होते हैं, क्या कोई अलग प्रकार की भाषा है, या कोई अलग प्रकार की लिपि है जो हमें सुनाई देती है? नहीं, जो दिव्य शब्द श्रोतम का अर्थ यहाँ पे है कि जो नाद होते हैं, विशेष प्रकार के जो नाद होते हैं, जिस प्रकार से हठ प्रदीपिका में नादानुसंधान की बात की गई है कि हमें अजीब प्रकार के नाद कई बार सुनाई देते हैं, तो जिसमें ढोल, मृदंग, नगाड़े, भेरी, इस तरह के यंत्र हमें बजते कई बार महसूस होते हैं जब हम साधना करते हैं, तो वो हमारे को विचलित करने वाले साउंड होते हैं। जितनी ध्वनियाँ होती हैं, नाद होते हैं, वो हमें विचलित करने वाले होते हैं। लेकिन जैसे वीणा की, झिंगूर की, इस तरह के जो शब्द हमें सुनाई देते हैं वो हमें मन को आना, आनंद आनंद देने वाले होते हैं, उनसे हमें आनंद की प्राप्ति होती है। जो दो दिव्य हैं जिनकी मधु, जिस प्रकार से आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, एक बहुत बेसुरा कोई आप म्यूजिक सुन रहे हैं जो आपको हेडेक कर रहा है, उसको आप विचलित हो जाएंगे। लेकिन वहीं आप, आप मधुर संगीत सुन रहे हैं या मधुर संगीत की आवाज़ कहीं से आ रही है तो आप उसको सुन करके आपको अच्छा लगेगा। जैसे चिड़ियाओं का चहचहाना है या वीणा का बजना है, जो वाद्य यंत्र होता है एक प्रकार का, तो ड्रम बजता है तो आपको अजीब फील होता है, आप अनकंफर्टेबल फील करते, चंचलता और अस्थिरता आपके मन में आती है। लेकिन जैसे आप वीणा आदि जो यंत्र हैं, झिंगुर आदि जो यंत्र हैं, उनको जब आप सुनते हैं तो आपको एक आनंद की अनुभूति होती है। तो जब हम मुख्य रूप से श्रोत यानी कि शब्द और आकाश दोनों के संबंध में संयम करते हैं तो हमें दिव्य शब्दों, दिव्य शब्द हमें सुनाई पड़ते हैं, यानी कि वो नाद जिनको सुन करके आनंद की अनुभूति होती है वही तो दिव्य होंगे, जिनको सुन के अच्छा लगे। यानी कि जो कर्कश आवाज़ होती है या कोई गाली गलौच होता है उसको सुन के आप विचलित हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही आपको एप्रिसिएशन के वर्ड सुनाई देते हैं, मधुर आवाज़ सुनाई देती है, कोई काइंड वर्ड्स आपके लिए आपके रिगार्ड में आपको बोलता है, तो आप कैसा अनुभव करते हैं? आपको अच्छा अनुभव होता है, तो दिव्यता आपके अंदर आती है। तो वैसे ही जो विशेष प्रकार के जो नाद हैं जो मन को आनंद में लेकर के जाते हैं, मन में मन में आनंद को उत्पन्न करने वाले हैं, उन नादों को वो नाद हमें सुनाई देते हैं। यानी कि जो दिव्य और सूक्ष्म नाद हैं, जो बहुत गहरी और लंबी साधना के बाद जिनको हम सुन सकते हैं, वो वाले जो नाद हैं वो श्रोत यानी कि शब्द और आकाश के संबंध में संयम करने से हमें सुनाई देते हैं। ये इसका प्रतिफल है। तो पूछा जाए कि श्रोत और आकाश में संबंध संयम करने के दोनों के संबंध में संयम करने से क्या होगा, तो हमें दिव्य शब्दों की, दिव्य शब्द या दिव्य नाद हमें सुनाई देंगे। देखिए, आकाश और शब्द दोनों में संयम की बात की, क्योंकि आकाश के बिना तो कोई साउंड सर्कुलेट हो ही नहीं सकता। तो कोई भी साउंड आपको सुनना है तो उसमें आकाश का योगदान होता है, तो इसलिए आकाश को इसमें जोड़ करके, यानी कि शब्द और आकाश दोनों के संबंध में संयम की बात की गई है, ना कि केवल शब्द में, ना कि केवल आकाश में। तो ये इसको समझना आपने पड़ेगा। इसके लिए आपको पंच महाभूत और ज्ञानेंद्रियों के काम को भी भली भांति समझना पड़ेगा। तो इसमें तीन चार चीजें आपकी क्लियर होती हैं। ज्ञानेंद्रियों का विषय आपको क्लियर होता है, आपको आकाश का जो पंच महाभूत का है वो आपको कंसेप्ट क्लियर होता है, और उससे मिलने वाले प्रतिफल को भी आप समझ पाते हैं कि किस प्रकार से अच्छे अच्छे दिव्य नाद आपको सुनाई देते हैं। तो इस सूत्र में इतना ही, ये सूत्र यहीं तक था। अब बयालीसवें सूत्र को लेकर के जल्द ही आपके सामने प्रस्तुत होता हूँ। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।